Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, अभी तक अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स की लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। और गाइस, ऐसा ही मेरा और एक चैनल है लक इन करके, उस पर भी मैं काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग वीडियो आगे डालने वाला हूँ। और हमने कल ही एक वीडियो इस पर डाला हुआ है अनिल अंबानी के कमबैक के ऊपर, और उसमें मैंने रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर और रिलायंस के पावर के बारे में काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें बताई हैं, कैसे वो रिकवर कर रहे हैं। तो आप बिल्कुल इस चैनल पर जाके उसे भी सब्सक्राइब कर देना गाइस। और अब हम बात करेंगे bandhan bank के बारे में, तो चलते हैं सीधा bandhan bank के ऊपर। यहाँ पर bandhan bank के ऊपर हम आ गए हैं गाइस, और काफ़ी कुछ बातें आज इस वीडियो में होने वाली है और इसके चार्ट एनालिसिस हम करेंगे। क्या bandhan bank में काफ़ी सालों बाद एक सपोर्ट ले रहा है, उसके बारे में भी हम देखेंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें इसमें भी होने वाली है। तो वीडियो को शुरू करते हैं गाइस। bandhan bank Ltd एक अच्छा स्टॉक था और है, अभी भी अच्छा स्टॉक है। और देखा जाए तो स्टॉक में हमने कुछ लेवल्स कल बताए थे, बट आज जो इसने रिकवरी दिखाई है वो काफ़ी दमदार है। तो इसी के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो देखेंगे तो नौ रुपये पचहत्तर पैसे तक स्टॉक आज बढ़ा है और स्टॉक ने क्लोजिंग दी है दो सौ चौंसठ रुपये तीस पैसे के प्राइस पे। तीन पॉइंट तिरासी परसेंट के हिसाब से स्टॉक ऊपर की ओर मूव किया है आज, तो ये भी एक अच्छी बात है। और बढ़ते हैं चार्ट की ओर। तो चार्ट में अगर देखा जाएगा इस तो यहाँ पर कुछ पैटर्न्स हम आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। तो ये पैटर्न्स मैंने यहाँ पर वन मंथ टाइम फ्रेम के हिसाब से बनाया है। और देखा जाए तो स्टॉक में यहाँ से काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी, फिर स्टॉक आया था और इस लेवल पे सपोर्ट लिया था। सपोर्ट लेने के बाद यहाँ पर एक काफ़ी बड़ा इसने मूव बताया, फिर उसके बाद फिर से इस स्टॉक को यहाँ पर रिजेक्शन मिला, फिर ये स्टॉक इस लेवल पे आ गया। तो यहाँ पर ये सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पर ब्रेकआउट दे रहा है। तो यहाँ पर क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि इस लेवल पे भी इसने सपोर्ट लिया है गाइस, तो इसीलिए इम्पोर्टेंट लेवल है। और यहाँ पर अगर ये सपोर्ट लेके ऊपर जाता है तो हो सकता है ये बुलिश हो जाए और बुल रन में भागे। बट गाइस यहाँ पर काफ़ी कंफ्यूजिंग चीज़ें हैं, क्योंकि ये आप देख सकते हो इस लेवल के नीचे ऑलरेडी आ चुका है। बट यहाँ पर भी एक चीज़ पॉजिटिव है, क्योंकि यहाँ पर एक डबल बॉटम जैसा पैटर्न ये बना रहा है और यहाँ पर भी ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, तो ये ऊपर भी जा सकता है। तो कुछ इस तरीके के पैटर्न्स हमें यहाँ पर bandhan bank में दिखाई दे रहे हैं। बट गाइस आपको अगर कंफर्मेशन चाहिए तो पूरी जो कैंडल्स है ये ऊपर रहनी चाहिए। और अगर आप बिल्कुल इसमें फ्री होके इन्वेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ पर इस लेवल के ब्रेक करने का वेट कीजिए। अगर इस लेवल को अगर यहाँ पर ब्रेक कर देता है तो काफ़ी बड़े मोमेंट यहाँ पर आ सकते हैं। तो वेट कीजिए गाइस। और टारगेट तो छः सौ सात सौ रुपये के आप रख ही सकते हो, क्योंकि एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से यही टारगेट हमें इसमें रखने चाहिए। तो bandhan bank में अच्छा मूव हमें देखने को मिला, लगभग नौ रुपये पचहत्तर पैसे तक बढ़ गया है, तो काफ़ी बड़ी बात आज हो गई है इसमें।
सो बढ़ते गाइस आगे और देखेंगे पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक कितना बड़ा है। तो देखा जाएगा इस तो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप स्टॉक ऊपर जा रहा है, नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है। तो कुछ इस तरीके से स्टॉक्स में हमें बढ़त बढ़त और गिरावट देखने को मिल रही है। और पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो सोलह रुपये पचहत्तर पैसे तक स्टॉक बढ़ गया है। Six point seventy seven percent के हिसाब से एक अच्छा मूव हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है गाइस। सो गाइस अब बढ़ते हैं आगे और देखेंगे कि एक महीने के टाइम फ्रेम पर क्या हमें देखने को मिल रहा है। एक महीने के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में seven point zero five up rupees तक स्टॉक में गिरावट है, माइनस टू पॉइंट सिक्सटी परसेंट के हिसाब से स्टॉक यहाँ पर नीचे की ओर गिरता हुआ नज़र आ रहा है गाइस। और सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में यहाँ पर छप्पन रुपये दस पैसे तक की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और स्टॉक यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, इस लेवल से स्टॉक में काफ़ी गिरावट यहाँ पर आ गई है और सत्रह पॉइंट इक्यावन परसेंट के हिसाब से स्टॉक नीचे की ओर गिर रहा है। सो अब बात करेंगे कि क्या कुछ स्टॉक में हुआ है, क्या कुछ हाई लो और कहाँ पर स्टॉक आज ओपन हुआ था। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक ओपन हुआ था दो सौ अट्ठावन रुपये सत्तर पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था दो सौ पैंसठ रुपये चालीस पैसे का और लो लगाया था दो सौ तिरपन रुपये पचास पैसे का। तो गाइस दो सौ अट्ठावन रुपये पे यहाँ पर ओपन हुआ था और दो सौ पैंसठ का हाई काफ़ी बड़ी बात है, दो सौ पैंसठ रुपये चालीस पैसे का हाई। और मार्केट कैप भी स्टॉक का तगड़ा है और मार्केट कैप के हिसाब से ही पता चलता है कि एक मिड कैप स्टॉक है। और बिल्कुल यहाँ पर बयालीस पॉइंट सत्तावन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है और मार्केट कैप काफ़ी दमदार यहाँ पर देखने को हमें मिल रहा है। और ऐसे ही मार्केट कैप यहाँ पर होने चाहिए किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक के लिए। और डिविडेंड की बात करूँ तो डिविडेंड भी स्टॉक देता है। डिविडेंड की अगर देखा जाए ज़ीरो पॉइंट अड़तीस परसेंट का डिविडेंड भी स्टॉक देता है। सो अब बात करेंगे फिफ्टी टू वीक्स के हाई और फिफ्टी टू वीक्स के लो की। तो फिफ्टी टू वीक्स का हाई चार सौ चौबीस रुपये नब्बे पैसे का है और लो दो सौ उनतीस रुपये पचपन पैसे का। तो गाइस यहाँ पर हमारा फर्स्ट टारगेट भी चार सौ चौबीस का रख सकते हो, सेकंड टारगेट सीधा आपको छः सौ का रखना होगा। सो यहाँ पर अब बात करेंगे रेजिस्टेंस लेवल्स और सपोर्ट लेवल्स के बारे में। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं रेजिस्टेंस लेवल के बारे में। तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल दो सौ साठ रुपये तिहत्तर पैसे का है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल दो सौ छाछठ रुपये बयानवे पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर दो सौ इकहत्तर रुपये अठारह पैसे का दिख जाएगा। सपोर्ट लेवल्स की अगर बात करूँ दो सौ पचास रुपये अट्ठाईस पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल यहाँ पर दो सौ छियालीस रुपये जीरो दो पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल दो सौ उनचालीस रुपये तिरासी पैसे का यहाँ पर आपको दिख जाएगा गाइस। अब बात करेंगे प्राइस परफॉर्मेंस की। तो प्राइस परफॉर्मेंस में भी काफ़ी रोलर कोस्टर जैसा यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस बढ़ता उतरता देखने को आपको मिल जाएगा। और वही अगर देखा जाए तीन साल पहले का प्राइस परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो minus fifty point nineteen percent का है और वन ईयर के बेसिस पे अगर देखा जाए thirty four point forty four percent का है और ईयर ऑन हाफ का देखा जाए फोर पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट यहाँ पर पॉजिटिव है। बट फिर से ये नेगेटिव आ गया। थ्री मंथ्स का देखा जाए तो eleven point seventy one percent ये माइनस में आ गया।
और वन मंथ का अगर देखा जाए minus four point ninety nine percent ये माइनस में आ गया। वन वीक का देखा जाए तो फिर से ये पॉजिटिव आ गया। पॉजिटिव कितना आया है? 5.34% है, फिर से पॉजिटिव आ गया है। तो गाइस प्राइस परफॉर्मेंस भी यहाँ पर पॉजिटिव आ गए हैं। अब बात कर लेते हैं क्या कुछ यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज है। ट्रेड वैल्यू के मामले में भी अगर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में इसमें शेयर्स उठाए गए हैं। लगभग दो करोड़ के आसपास की ट्रेड वैल्यू हमें आज के दिन का देखने को मिल रहा है गाइस। यस्टरडे की अगर बात करूँ, वन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और ट्वेंटी फोर लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वन वीक के एवरेज में 94 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 30 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ के एवरेज में 66 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और 18 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। तो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े भी काफ़ी डाउटफुल है क्योंकि 64 जो परसेंट लोग हैं वो यहाँ पर भले ही बाय के लिए कह रहे हो, बट 27% जो लोग हैं वो यहाँ पर सेल के लिए भी कह रहे हैं और 9% जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड के लिए। तो गाइस होल्ड के लिए भी कहा जा रहा है, सेल के लिए भी कहा जा रहा है और बाय के लिए भी कहा जा रहा है। डिपेंड करता है गाइस आपके ऊपर आपको क्या करना है। रेवेन्यूज़ देखें तो रेवेन्यूज ईयर ऑन ईयर अच्छे बढ़े हैं। 2017 का रेवेन्यू 3908 करोड़ का है, 2018 का 4802 करोड़ का, 2019 का 6643 करोड़ का है, 2020 में दस हज़ार आठ सौ पिचासी करोड़ का है और 2021 में 12,524 करोड़ का रेवेन्यू दिख जाएगा। और नेट प्रॉफिट भी पॉजिटिव है, 2017 से 2018-20 तक के पॉजिटिव ही है, बट 2021 में डाउन आ गया तो 2205 करोड़ का ही नेट प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो प्रमोटर्स यहाँ पर है 39.99% के साथ, एफ आई यहाँ पर 33.61% के साथ हैं और डी आई यहाँ पर 2.5% के साथ है और पब्लिक यहाँ पर 23.9% के साथ दिख जाएंगी। सो गाइस यहाँ पर काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली है bandhan bank को लेकर, और वीडियो पसंद आया हो गाइस प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.